हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी। सो प्यारे बच्चों, जो बच्चे दो हज़ार चौबीस के अंदर class tenth, class eleventh, class twelfth या फिर क्लास नाइन्थ का एग्जाम देने जा रहे हैं, तो आपके लिए बहुत बड़ा ऑफिशियल एकेडमिक टाइमलाइन निकल कर आ चुका है। एंड ये ऑफिशियल टाइमलाइन है, सभी स्कूल्स के प्रिंसिपल्स को भेजा गया है, जहां पर बताया गया है कि आपका जो सिलेबस कंप्लीशन का डेट है वो कब रखा गया है, प्रैक्टिकल का एग्जाम कब होना है, क्या पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस मैंडेटरी है, अगर है तो अटेंडेंस कब तक काउंट किया जाता है। ये सारा क्वेश्चन का आंसर आपको इस एकेडमिक टाइमलाइन में मिलने जा रहा है। सो ये वीडियो काफी कम, इवन कोई भी वीडियो ऐसा आपको यूट्यूब में देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि उनका कॉन्टैक्ट डायरेक्ट स्कूल प्रिंसिपल से नहीं होता है डेफिनेटली, इसलिए। बट प्यारे बच्चों, हम आपके लिए ये शेयर कर रहे हैं, ओके। तो इसके लिए एक सब्सक्राइब एंड एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले समर वेकेशन का बात मैं नहीं करूंगा तो बेटर रहेगा, क्योंकि काफी जगह स्कूल खुल चुका है एंड काफी जगह लगभग खुलना स्टार्ट हो चुका है। सो समर वेकेशन को अभी छोड़िए। अब मैं बात करता हूं सेमेस्टर वन एग्जाम का, टर्म वन एग्जाम का। तो ये टोटली CBSE ने स्कूल के हैंड में छोड़ दिया है, बट बोला है कि अराउंड फिफ्टींथ ऑफ जुलाई के आसपास स्टार्ट कीजिएगा तो बेटर रहेगा। बट हर एक स्कूल को एक जो लास्ट टाइमलाइन दिया गया है वो है एंड ऑफ अगस्त, यानी कि अगस्त कंप्लीट होने से पहले हर हाल में सभी स्कूल को टर्म वन का एग्जाम सभी क्लास का के बच्चों के का कंप्लीट करवा लेना है। क्लियर है? Very good. Next, क्योंकि टर्म वन का एग्जाम आज CBSE के, के लेवल का या कोई दूसरे बोर्ड के लेवल का नहीं होता है, स्कूल वाले अपने लेवल का बनाते हैं, इसलिए इसमें कोई भी बोर्ड का लेना देना नहीं होता है। ओके, नेक्स्ट सिलेबस कंप्लीशन की मैं बात करूं तो हर हाल में बीस दिसंबर तक फाइनल, यानी कि हंड्रेड परसेंट सिलेबस सभी स्कूल वाले को कंप्लीट कर लेना है। इन केस अगर डिले होता है तो ये तीस दिसंबर तक जा सकता है, बट इससे ज़्यादा डिले स्कूल वाले नहीं कर सकते हैं, यानी लास्ट डेट थर्टी दिसंबर है, बट ट्वेंटी दिसंबर he last date दिया गया है। बट इन केस ना हो पाए तो थर्टी दिसंबर तक हर हाल में सभी सब्जेक्ट का सिलेबस स्कूल की तरफ से कंप्लीट हो जाना चाहिए। क्लियर है? Very good. Next, अगर मैं अटेंडेंस की काउंट बात करूं तो अगर मैं सिर्फ बोर्ड क्लास की बात करूं, class tenth and class twelfth, then board का जो अटेंडेंस है वो केवल थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक काउंट किया जाएगा।
इसके बाद जनवरी के अंदर आप क्लास जाइए या फिर नहीं जाइए उसे कोई मतलब नहीं होता है, क्योंकि थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक फाइनल अटेंडेंस लिस्ट बनाकर C B S E को फिफ्थ जनवरी तक हर हाल में भेजना पड़ता है सभी स्कूल वाले को। ओके, चाहे कोई बोर्ड से भी हो, C B S E में ये सबसे ज़्यादा स्ट्रिक्टली फॉलो होता है। अभी मैं C B S E की बात कर रहा हूँ, तो फिफ्थ जनवरी तक हर स्कूल वाले को C B S E को अटेंडेंस लिस्ट सभी बच्चों का भेजना पड़ता है, फाइनल अटेंडेंस लिस्ट। ओके, तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बाद कोई भी अटेंडेंस काउंट नहीं होता, आप जाइए या फिर नहीं जाइए वो फॉर्मेलिटी है, अटेंडेंस काउंट नहीं होता है। Okay, seventy five percent attendance thirty first दिसंबर तक ही काउंट किया जाता है। आप thirty seventy five percent attendance के ऊपर अगर आपको एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए कि सर क्या ये कंपलसरी होता है या नहीं होता है, क्या होगा अगर कम रहेगा, क्या एडमिट कार्ड नहीं मिलेगा, तो ये सब अगर आपको जानना है तो कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं इसके ऊपर एक अलग सा वीडियो बना दूंगा। ओके, नेक्स्ट विंटर वेकेशन twenty fourth दिसंबर से लेकर सेकेंड जनवरी तक चलेगा। ये C B S E का ये वाला टाइमलाइन है जो कि फॉलो करना स्कूल वाले को। ओके, नेक्स्ट प्रैक्टिकल एग्जाम केवल क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों का, जिसमें एक्सटर्नल टीचर आते हैं, वो थर्ड जनवरी से लेकर फिफ्थ ऑफ फरवरी तक चलेगा। बोर्ड एग्जाम फिफ्टीन फरवरी से स्टार्ट होगा। नॉन बोर्ड एग्जाम आपका हर हाल में एंड ऑफ मार्च से पहले खत्म हो जाना चाहिए। इलेवेंथ वाले बच्चों का जो एग्जाम है फाइनल एग्जाम, वो आपका अराउंड फिफ्टीन मार्च के आसपास स्टार्ट होगा। ओके, तो ये था हमारा कंप्लीट एकेडमिक टाइमलाइन जो कि मैंने आपको बता दिया, शॉर्ट में बताया है। इसके बाद अगर आपको कुछ और जानना है जो मैंने आपको नहीं बताया तो कमेंट करके पूछ लीजिए, डेफिनेटली मैं रिप्लाई में आपका आंसर कर दूंगा। बट सब्सक्राइब और एक लाइक जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।